हेलो एवरीबन वैलकॉम तो अगर यूटूब चैनल सो आई विल भी डिसकस एवाउट हाव तो कैल्कुलीट बेटिट जीपिए बिदाउट क्रेटिट हावर्स ओके तो हमने अनबेटिट जीपिए क्यूपर और एक वीडियो बना रखिया है उसे आप जाके देख सकते हो आ एक गरेट जाती हैं और इस ग्रेट के अकोर्डिंग हमें पुझ पॉइंट दे जाते हैं जिसे हम जी पी सिस्टम कहते हैं ग्रेट पॉइंट एवरेज ओक एविज आप सब लोग जानती हो कि हमारा होता क्या है तो चलो अब इसी में यह बात कर लेठी किसकी रेंज कितनी तो बेटरीजीपे की जो रेंज होती है 0-5 रेंज होती है इसकी स्टुडेंट ओके यह थोड़ा लेटिल वेड थोड़ा टिफिकल्ट होता है सॉल्व करने में लेकिन ज्यादा नहीं अब आप इस चार्ट को देख रहे होंगे ओके लेकिन इस चार्ट से आप कन्फिउस नह जा रहे हैं आप आंगे आंगे जैसे इस वीडियो को देखते जाओगे आपको समझ में आता जाएगा कि मैं करके रहा हूं और फ़र्स्ट इसके कुछ पॉइंट हम समझ लेते हैं बेटर जीपे जो होता है स्टुडेंट सबसे ज्यादा यूज किया जाने वाला है ठीक है को भी आपकी मार्क्स सेठ होए या आप बेटर जीपे अपना निकालना चाहरे हो marks का तो उरच पर बेटर जीपे ही निकलते हैं और बेटर जीपे शमीज weighscr le आप 0 to 5 जैसा कि अभी आपको मैंने बताया कि हमारे जो बेटी जीपे निकाला जाता है वह हमें इसा मेजर कियाता है 0 to 5 की रेंज में अब जी रेंज वगर क्या होती है आपको मैं अभी आंगे चलके बताता हूं ठीक है सिर्फ आप अभी इतना ध्यान रखिए अब बेटी इस जीं भी बता हूं उसमें रेंटी चलाश से होती है यह क्लास एंग क्लास ब्रॉड यह क्लास चलो यह भी समझ लेते हैं अब आप इस डाइग्राम को देख रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि वहाँ पर regular class में मात्र four point है और जिसमें आपकी और क्लास है तो और में आपका आदा पॉइंट बढ़ चुका है और कि 4.50 हो गया है वो उसी के बाद अब हमारा कॉलिज क्लास की बारी आती है तो उसमें आप देख रहे हैं उसमें सीथा सीथा एक का इंक्रीडमेंट हुआ है रेगुलर क्लास के अकॉर्डिंग और अधा लेती हैं क्यालेट बेटड जीपिय दीए तो इसका फार्मूला सबसे पहले जॉन को कैसे निकालेंगे तो आपको सबसे पहले क्या गए अगाना स्टूड़न बेटड जीपिया निकालना है और बेटडड जीपिया जब स्थे वसमें डिवाइट देदेंगा है आप चलो इसका एक example भी ले लेते हैं, इसका example जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, लेकिन उसे थोड़ा हट के है, ठीक है, देखो वही है, सब कुछ सेम, बस अब मैंने यहाँ पर क्या किया है, जो आपका Hindi है, उसमें भी AI है, और English में भी AI है, अब यहाँ पर difference आपकी, ठीक है, regular classes A, B, F हैं, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर single कोई भी fractional value नहीं है, single है, देखो 4, ठीक है, and B में भी देखो 3, और एक आपका F में भी 0, तो आपको table में भी मैं दिखा देता हूँ यह सब कुछ, ओके, तो आप table में देखिए, A में आपका 4 है, B में आ आपका 0 है, ठीक है, यही तो थी हमारी regular classes, जबकि अब यहाँ पी हमारे क्या बात की जा रही है, कि honor class A है मात, तो honor class में आ रहा है English, तो वहाँ पर देखो 4.5 आपकी value बढ़ रही थी, देखिए, फिर से दिखाता हूँ, देखिए, अब आपकी A में 4.50 हो गया, इसी प्रक class, ओके, यानि की so की एक बात यहाँ पर यह आती है student, कि जो beta GPA होता है हमारा, वो बहुत सारी क्लासों से मिलके बना होता है, जिसको हम add करके tutor subject से divide देते हैं, और जबकि unwitted GPA में के बार regular classes होंगी, में कोई fractional value नहीं होती है वहाँ पर, ओके, तो आप उस video को देख ले, तो आ जहाँ पर हमारा total GPA इनको जोडने पर 4, 4.5, 3 and 3 and 0 को जोडने पर 14.5 आ रहा है and total subject हमारी 5 है, तो चलो, 14 में, 14.5 में हम 5 से divide दे लेते हैं, कितना GPA हमारा आएगा, okay, okay, 14.5 divide by 5, 2.9 आ रहा है हमारा, okay, तो हमारा कितना आएगा, student 2.9, तो आप देख सकते हो, हमारा beta GPA 2.9, 2.9 को आप 3.0 पर लेक सकते हो, इसमें कोई द्वारा वाली बात नहीं है, अब आप इस line पर focus कीजिए, beta GPA is little difficult to calculate, because it is employed very classes, थोड़ा से difficult है, शुरूबात में बता दिये था, कोई difficult है, बस आप से calculation activated GPA कैसे निकालती है, जिसके लिए आपको लिए next video में त्यार कर रहा हूं, तो आज की lecture में बस इतना ही, अगर आपको वीडियो पसंद आई है, तो please like करें, share करना ना भूले, और comment करके बताए आपको, क्या यहां पर दिक्कत आई और आपको वीडियो कैसे लगी, so please don't forget to subscribe my channel, अगर channel पर पहले लिवार आयो थो, and तब तक के लिए, thanks for watching and happy learning.